हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे YouTube channel working thoughts में स्वागत है। आज हम रीजनिंग के कुछ क्वेश्चंस देखने वाले हैं। पहला क्वेश्चन जो है, उस विकल्प का चयन कीजिए जो दिए गए सेट के रूप में समरूप है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या दिया गया है, 23 दिया गया है, फिर 136 दिया गया है और क्या दिया गया है, 45 दिया गया है। ठीक है, तो ये जो सेट दिया गया है इसमें कुछ रिलेशन है, सेम रिलेशन हमको दिए गए जो ऑप्शन में है उसमें फाइंड आउट करना है। ठीक है, जिसमें सेम रिलेशन हो गया वही मेरा आंसर होगा। तो देखते हैं, 136 तो बीच वाला बड़ा नंबर है इन तीनों में से, तो इन दोनों को अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मेरा 136 आएगा? नहीं आएगा। तो क्या करना होगा, 23 को प्लस करके देखते हैं तो कितना आ गया, 80, 68 आ गया। लेकिन 136 आया नहीं, 136 लाना है, किसी भी तरह हमको 136 लाना है। क्या करना होगा, इसमें 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना 136 आ गया। ठीक है, अब सेम रिलेशन इस ऑप्शन में ढूंढना है तो किस में ढूंढेंगे, जैसे हमको कितना लाना है, बीच वाला। पहला अगर ऑप्शन देखें तो बीच में 78 है, तो 78 क्या आएगा, 29 अगर करेंगे, ऑप्शन नंबर ए ले लें, 29 प्लस 11 कर दें तो कितना आएगा, ये आ जाएगा 40 आ गया, और 40 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 80 आ गया। ये तो नहीं है, बीच में कितना है 78 है, इसलिए नहीं होगा। ऑप्शन नंबर बी को अगर देखेंगे 31 प्लस 37 अगर कर दिए तो कितना आ जाएगा, 68 आ गया। इसको भी 2 से मल्टीप्लाई कर दिए तो 136 आएगा, लेकिन है कितना 126। ऑप्शन अगर सी को देखें तो 17 है और कितना है 33 है, इसको अगर ऐड कर देते हैं तो कितना, 17 3 20, 20 और 30 कितना हो जाएगा 50। ठीक है, कितना हो जाएगा 50 हो गया। 50 को 2 से मल्टीप्लाई किए तो 100 हो रहा है, और बीच में कितना है 50 है, इसलिए गलत हो जाएगा। अगर डी को देखेंगे तो डी में क्या होगा, 19 है और इधर कितना है 29 है, हमको बीच वाला नंबर लाना है 96। इसको अगर ऐड कर दिए तो कितना आ जाएगा, 48 आ जाएगा। 48 को अगर 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 96 आ गया। सेम इसी तरह रिलेशन हो गया। ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर डी जो होगा मेरा क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। यदि 8 + 5 is equal to 8 + 5 is equal to 1340 हुआ है। ठीक है, अब जब 8 + 5 1340 हुआ है तो कैसे हुआ है ये हमको फाइंड आउट करना है। तो इसमें क्या लॉजिक लगेगा, 8 + 5 अगर करेंगे तो 13 होगा, लेकिन यह कितना है 1340 है। तो किसी भी लॉजिक का यूज़ करके जो है हमको 1340 लाना है और नंबर इन्हीं दोनों नंबर का यूज़ करना है। तो देखते हैं, अगर हम पहले क्या 8 + 5 को ऐड कर दें तो 13 आ जाएगा पहला दो डिजिट, और 8 × 5 कर दें तो क्या आ जाएगा 40 आ जाएगा, और इन दोनों को 1340 लिख दिए। उसी तरह हमको क्या करना है, 4 + 6 का करना है। तो इन दोनों को पहले जोड़ लिए, 4 + 6 कर लिए तो कितना हो जाएगा 10 हो गया, और 4 × 6 कर दिए तो कितना होगा 24 हो गया, यानी कितना होगा 10 24।
ठीक है। तो ऑप्शन जो बी में दिया गया है 10 24 वही मेरा करेक्ट है, करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट मेरे क्वेश्चन दिया गया है, एक सभागृह में, सभागृह किसको कहते हैं, जहाँ पर सभा होता है, ठीक है, जिस स्थान पर पूरा सभा का आयोजन किया जाता है उसको सभागृह बोल रहे हैं। उसमें कितना विद्यार्थी है टोटल 8889 जो है उस सभागृह में जो है विद्यार्थी मेरा बैठा है, ठीक है। और एक पंक्ति में उतने ही विद्यार्थी हैं जितने की सभागृह में पंक्तियां हैं। मान लेते हैं सभागृह में जो है कितनी पंक्ति है, मान लेते हैं एक्स पंक्ति है, और स्टेटमेंट में कहा है कि जितने पंक्ति है एक पंक्ति में उतना है। मान लेते हैं पंक्ति कितना है, एक्स है, ठीक है, पंक्ति है एक्स, और एक पंक्ति में जो है कितने विद्यार्थी बैठे हैं, जितना सभागृह में पंक्ति है, यानी कि एक्स विद्यार्थी बैठे हुए हैं। क्यों? क्योंकि एक्स यहाँ सभागृह में क्या है, पंक्ति है, और एक पंक्ति में जो है सभागृह में जितना पंक्ति है उसके बराबर विद्यार्थी बैठा है, यानी एक्स विद्यार्थी बैठा है। यानी मान लेते हैं एक पंक्ति में एक्स विद्यार्थी, तो एक्स पंक्ति में कितना विद्यार्थी होगा, x into x, x square, ठीक है, एक्स स्क्वायर विद्यार्थी, ठीक है। यानी कि ये पूरा एक्स पंक्ति किस में है, पूरा सभागृह में जो विद्यार्थी की संख्या है वो कितना है, एक्स स्क्वायर। यानी ये एक्स स्क्वायर किसके बराबर हो जाएगा, इसके बराबर हो जाएगा, यानी एक्स स्क्वायर बराबर हो गया 6889। अब इसका अगर स्क्वायर रूट कर दें तो कितना हो जाएगा, इसका स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा। तो स्क्वायर रूट निकालने का नियम क्या है, जैसे हो गया ये जो है किस किस में आएगा, 3 आएगा, 3 का स्क्वायर करेंगे तो 9 आएगा, 9 आएगा, और 7 का स्क्वायर करेंगे तो भी यूनिट डिजिट 9 आएगा, ठीक है। यूनिट डिजिट कितना आ जाएगा, 9 आएगा। अब यहाँ से दो संख्या को हटा देना है, दो संख्या को हटा देंगे तो यहाँ कितना 68 बच गया। 68 किसका स्क्वायर होता है, 68 से कम लेते हैं, किसका, 64, 8 का स्क्वायर हो जाएगा 64, 9 का स्क्वायर 81, यानी कि 68 जो है 8 का स्क्वायर और 9 के स्क्वायर के बीच में आता है। यानी मान लेते हैं यहाँ पर कितना छोटा वाला लेंगे, 8 8 दोनों में लिख दे दिए, ठीक है। अब इससे 8 से ऊपर क्या होता है, 9 होता है, तो 9 को 8 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 72 हो गया। अब 72 क्या है, 68 जो है 72 से छोटा है, इसलिए हम छोटा वाला लेंगे। तो यहाँ पर x का वैल्यू क्या होगा, 83 हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कोडिंग डिकोडिंग का है। इसमें कहता है कि एक निश्चित कोड भाषा में लीगल को, जैसे लीगल हो गया, इसको जो है क्या करता है कि 37 लिखा जाता है, 37 हम कैसे लिखेंगे, अगर हम इसके पोजीशंस को ऐड कर लें, ठीक है, तो यहाँ पर अगर पोजीशंस को ऐड करें, जैसे L का कितना हो गया 12 हो गया, E का कितना हो गया मेरा 5 हो गया, G का कितना हो गया 7 हो गया, उसके बाद A का कितना हो गया 1 हो गया, L का कितना हो गया 12 हो गया, ठीक है। तो अगर इसको हम ऐड करें तो 12 दोनों यहाँ पर कितना हो गया 24 हो गया, इन दोनों को एक साथ ऐड कर लिए तो 24, 24 और 12 कितना हो गया 7 और 5 12, यानी 24 और 12 36 और 1 37, ठीक है। इसका मतलब जो इसका लेटर है उसके पोजीशन को ऐड करने पर मेरा ये संख्या आता है 37। किसको कर लिए, ईगल को कर लिए, EAGLE eagle को कर लिए। ईगल में कितना ये हो गया 5, ठीक है, और यहाँ भी ये भी पोजीशन हो गया 5, 5 और 5 10, और ए का पोजीशन 1, यानी टोटल हो गया 11, 11 और 7 कितना हो गया 18, 18 और 12 कितना हो गया 30, ठीक है। यानी इसके पोजीशंस को अगर ऐड कर लिए तो कितना हो गया टोटल 30। तो इसका सही आंसर क्या होगा 30 हो जाएगा, यानी कि जो ऑप्शन नंबर सी में है ये करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट जो है मेरा ये एनालॉजी बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ पर डार्ट को XGLZ लिखा गया है, क्या यहाँ पर डार्ट है, DART है, और डार्ट को क्या लिखा गया है XGLZ, X हो गया, G हो गया, L हो गया, Z हो गया। तो कैसे ला सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखो यहाँ 4 हो गया, इसका पोजीशन 4 हो गया, इसका पोजीशन कितना हो गया 1 हो गया, इसका पोजीशन क्या हो गया 18 हो गया, इसका पोजीशन 20 हो गया, इसका पोजीशन कितना हो जाता है, इसका पोजीशन हो जाएगा 24, इसका पोजीशन हो जाएगा 7, इसका पोजीशन हो जाएगा 12 और इसका पोजीशन कितना हो जाएगा 26। अब हम कैसे लाएंगे, इसमें क्या करेंगे हम जनरली, इसमें हम 6 पोजीशन पीछे चले जाएंगे, ठीक है। डी से जो है 6 पोजीशन अगर पीछे चले जाएं, यानी कि 4 से 6 पोजीशन पीछे चले जाएं, यानी 3 हो गया, फिर कितना हो गया 2 हो गया, फिर 1 हो गया, फिर 26 हो गया, 1 के बाद 26 होगा, जेड से स्टार्ट हो जाएगा, फिर 26 हो गया, फिर 24 हो गया, और फिर कितना हो जाएगा 24 हो जाएगा। 1 2 3 4 5 6, 6 पोजीशन माइनस कर दिए तो 24 आ गया। फिर इसमें क्या कर दिए, 6 पोजीशन आगे चले गए तो 7 आ गया। फिर इसमें से क्या करेंगे, कितना पोजीशन, फिर 6 पोजीशन पीछे चले गए, फिर इसमें से क्या गए 6 पोजीशन आगे चले गए। तो 6 पोजीशन पीछे जाना है, 6 पोजीशन आगे जाना है, फिर 6 पोजीशन पीछे जाना है, फिर 6 पोजीशन आगे जाना है। तो इसमें तो हमको लॉजिक मिल गया। उसी तरह स्पिन का करना है, SPIN। तो स्पिन का क्या करेंगे, इसमें 6 पोजीशन पहले क्या किए थे, इसमें पीछे गए थे, तो इसमें पीछे चल जाएंगे। तो 6S का कितना होता है 19 पोजीशन में, 19 माइनस 6 कितना हो जाएगा 13, और 13 किसका होता है, M का होता है। P का कितना होता है 16, 16 प्लस 6 कितना होता है 22, 22 किसका होता है, V का होता है।
उसी तरह आई हो गया, आई माइनस 6, 9 माइनस 3, आई का कितना होता है 9 पोजीशन पे होता है, और 9 माइनस 6 अगर चले जाएंगे तो कितना हो जाएगा 3, और 3 किसका होता है, सी का होता है। उसी तरह एन में प्लस 6, यानी एन का 14 प्लस 6 20, 20 किसका होता है, टी का होता है। तो इसका जो कोड हो जाएगा एम वी सी और टी हो जाएगा। तो कहाँ पर है, ऑप्शन नंबर जो 1 होगा वो मेरा करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन है कि यदि जो इंग्लिश का अल्फ़ाबेट्स होता है, तो इंग्लिश में कितना अल्फ़ाबेट होता है, 26 अल्फ़ाबेट होता है। ए बी और यहाँ से लेके बीच में हो गया एम एन, ये 13वां पोजीशन पे होता है, 14 पोजीशन पे, और फिर यहाँ से वाई जेड। टोटल कितना होता है, 26 लेटर होता है। यदि हाफ को हम रिवर्स कर दें, हाफ को रिवर्स कर दें इन the sense 26 का हाफ कितना होता है 13, 13 से रिवर्स कर दें यानी एन हो गया। इसके पहले क्या होता है, एल हो गया, ठीक है, इधर से यानी लिख देते हैं ए, इसको रिवर्स कर देना यानी एम से स्टार्ट करके जो है ए तक लिखना है, A B C D E हो गया, एफ जी एच आई, ठीक है, इस तरह करके हो गया। अगर ध्यान से लिखें तो कितना हो जाएगा, एम हो गया, ठीक है, ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, डी हो गया, E F G H I J K L M, ये हो गया। अब इधर और लास्ट का जो हाफ है वो क्या ज्यों का त्यों रहेगा, यानी एन से स्टार्ट होगा, एन के बाद एन हो गया, फिर क्या हो जाएगा, एन के बाद O P Q R S T U V W X Y Z, ठीक है, इस तरह के सीरीज। फर्स्ट हाफ को जो है हम रिवर्स कर दिए, जो ए से लेके एम तक लिखा हुआ था उसको हम एम से लेके ए तक लिख दिए और लास्ट के हाफ को ज्यों का त्यों रख दिए। क्वेश्चन में यहाँ कह रहा है कि अगर हम राइट से स्टार्ट करें, इधर हो गया लेफ्ट, इधर हो गया राइट, ठीक है, इधर क्या हो गया राइट हो गया, और इधर मेरा क्या हो गया लेफ्ट हो गया इस साइड में। तो राइट का जो 10वां है, तो 10वां कौन सा है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, तो 10वां क्या है, क्यू है। अब इसके लेफ्ट में 7 जाना है, यानी 1 2 3 4 5 6 7, तो 7वां कौन सा होता है, डी हो गया, यानी ऑप्शन नंबर जो सी में है डी, वो करेक्ट आंसर होगा।